तो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Great Sathi Creator. तो फ्रेंड, आज की इस video में हम लोग जानने वाले हैं आधार कार्ड से pan card link है या फिर नहीं है। मेरे पास किसी एक व्यक्ति का कमेंट आया था कि आधार कार्ड से pan card link है या नहीं है kaise pata kare, क्योंकि इस समय जो है कि सभी को जो है कि आधार कार्ड को pan card से link करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक ना, क्योंकि ये सभी के लिए रूल जो है कि लागू हो चुका है। जैसा कि यहाँ पर मेरे पास एक कमेंट भी आया था कि आधार कार्ड से pan card link है या नहीं है kaise pata kare. तो मैं आपको इस video में एकदम सरल और आसान तरीका बताऊंगा जिससे कि आप पता कर पाएंगे कि आपका जो आधार कार्ड है वो pan card से link है या फिर नहीं है। तो वो किस तरह से जो है कि पता करना है और किस तरह से जो है कि आप इसे link कर सकते हैं। link करने के लिए अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं नेक्स्ट video बनाऊंगा जिसके अंदर मैं आपको लाइव link करके दिखाऊंगा आधार कार्ड को pan card से, वो भी आपके मोबाइल फ़ोन से ही हो जाएगा, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस video में आपको पता करने का तरीका बताऊंगा, तो video को लाइक करें। हाँ, मेरा नाम है ओम प्रकाश और आप देख रहे हैं Great Sathi Creator। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज के इस नए video को। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में आ जाना है। यहाँ पर आपको जो है कि गूगल ओपन कर लेना है। जैसा कि मैं यहाँ पर गूगल खोज लेता हूँ, इसके बाद गूगल पे क्लिक करके हम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको सर्च बार दिखाई देगा, तो यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इनकम टैक्स लिख करके सर्च मार देना है, ठीक ना। तो यहाँ पर जैसे सर्च कीजिएगा, फर्स्ट वाली भी जो वेबसाइट है उसको आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको कुछ और भी वेबसाइट देखने के लिए मिल जाएंगी, लेकिन आप ध्यान से देख लीजिए जो सबसे ऊपर टॉप में है इस पर हमें क्लिक करना है। इसका लोगो आइकन देख सकते हैं आप। जैसे इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो हमें जो है कि अपने जो है कि मतलब कि हमारा आधार कार्ड pan card attach है या नहीं है उसको पता करने के लिए लिंक आधार स्टेटस पर क्लिक करेंगे हम यहाँ पे। इसके बाद हमारे सामने एक पेज ओपन होगा जहाँ पर हमें pan card नंबर और आधार कार्ड नंबर डाल के जो है कि व्यू पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ओपन हो जाएगा, मतलब बता यहाँ पर जानकारी हो जाएगा कि link है या फिर नहीं है। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ पर ऊपर में आपसे pan card का नंबर पूछा जाएगा और नीचे वाला बॉक्स में आपको आधार नंबर डाल देना है। तो यहाँ पर चलिए मैं अपना pan card नंबर यहाँ पर डाल लेता हूँ। Pan card नंबर यहाँ पर मैं फटाफट जो है कि एंटर कर लेता हूँ। तो इस तरह से आपको यहाँ पर अपना pan card नंबर दे देना है। देने के बाद नीचे में आपको मिल जाएगा आधार नंबर। तो आधार नंबर में आपको अपना ही आधार नंबर एंटर करना है, ठीक ना। मतलब PAN card और आधार कार्ड एक ही व्यक्ति का होना चाहिए, तभी जो है कि आप यहाँ पर देख पाइएगा। इसके बाद नीचे में व्यू लिंक आधार status का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है सारा डिटेल्स फिलअप करने के बाद, जैसे कि pan card Aadhaar card number, इसके बाद व्यू लिंक आधार status. अभी यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ आ जाएगा कि your PAN number is already linked to given Aadhaar. तो यहाँ पर आपका पेन नंबर का स्टार्टिंग का दो अंक और लास्ट का दो अंक और आधार कार्ड का भी स्टार्टिंग का दो अंक और लास्ट का दो अंक दिखा दे दिखा दिया जाएगा। इससे आपका ये कंफर्म हो गया कि ये जो हमारा आधार कार्ड है ये PAN card से हमारे लिंक है। चलिए यहाँ पर जो है कि मैं एक और जो है कि चेक कर लेता हूँ, ठीक ना, किस तरह से आप जो है कि किसी का भी आ, मतलब कि चेक कर पाएंगे status कि आधार कार्ड से PAN card link है या फिर नहीं है। तो मैं यहाँ पर दूसरा जो है कि PAN card नंबर देता हूँ यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पर नीचे में आधार कार्ड का नंबर दे देंगे, तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ। तो इस तरह से आपको डालना, मतलब कि PAN card और आधार कार्ड एक ही व्यक्ति का होना चाहिए, ठीक ना। ये नहीं कि PAN card किसी और का, आधार कार्ड किसी और का, ऐसा नहीं होना चाहिए, मतलब एक ही व्यक्ति का होना चाहिए। इसके इसके बाद व्यू लिंक पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं ये भी हमारा PAN card और आधार कार्ड आपस में अटैच है, ठीक ना, लिंक है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि ये आपका PAN card Aadhaar card से लिंक है या फिर नहीं है। और नहीं है तो इसके लिए मैं जो एक नेक्स्ट video भी बना सकता हूँ, अगर आप लोग कमेंट कीजिएगा कि आधार कार्ड से PAN card को कैसे लिंक करते हैं, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से घर बैठे। तो इसके ऊपर भी मैं जो है कि नेक्स्ट video बना दूंगा, अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो। तो फटाफट कमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट video में आपको बताऊंगा किस तरह से आप आधार कार्ड से PAN card को लिंक कर सकते हैं, वो भी घर बैठे। तो video आपको कैसी लगी, video अच्छी लगी तो video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल पर इसी तरह की नॉलेजेबल video देखने के लिए मिलता रहता है। तो फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें और जो है कि कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और इस video में टोटल आपको आठ डिजिट का एक्सेस कोड मिल गया होगा, अगर नहीं मिला तो video को दोबारा देख लीजिए। आठ डिजिट का एक्सेस कोड है और लिफाफे का लिंक आपको video का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा, तो जाके फटाफट लिफाफा भी आप क्लेम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूं कि आपको video पसंद आई होगी, तो video को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह की video देखने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई अपडेट के साथ।